अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to Kanza's cooking world. आज हम बना रहे हैं बारह Rabi-Ul Awal पर सूप और हम सब कज़न्स मिलकर इसकी प्रिपरेशंस कर रहे हैं और साथ साथ इंजॉय भी कर रहे हैं। अगर आपको सूप की रेसिपी चाहिए होगी तो वो भी मैं आपको ज़रूर दूंगी, लेकिन आज हम लोग बारह Rabi-Ul Awal पर ज़्यादा सूप बना रहे हैं तो इसकी क्वांटिटीज़ भी ज़्यादा हैं, तो ये आज मैं आपको नहीं बता सकती, आज सिर्फ हम बनाएंगे जी। तो हम सब कज़न्स ने मिलकर इन सब्जियों को क्रश कर लिया और बस अब हम इसे रेडी करने की तैयारी करते हैं। सूप में बोनलेस चिकन यूज़ होता है, इस वजह से मैंने थ्री के जी बोनलेस चिकन ले लिया है। और ये कॉर्नफ्लोर है, कॉर्नफ्लोर के फोर पैक्स यूज़ हुए थे, सोया सॉस और चिली सॉस टेस्ट के मुताबिक, लेकिन हमने स्पाइसी बनाया था इस वजह से ज़्यादा यूज़ किया था जी। तो अब हमने सबसे बड़े साइज़ का बर्तन लिया है और उसके अंदर हमने चिकन को डाल दिया है, ये बॉयल हो जाएगा। और ये बच्चों ने बाहर बांटना है आज सूप, तो इस वजह से हम लोगों ने कप्स भी मंगवा लिए हैं। इन कप्स में ये डाल डाल कर सबको पिलाएंगे सूप। हाँ जी, तो चिकन हमारा बॉयल हो चुका है, अब हम इसे बाहर निकाल लेते हैं क्योंकि हमने इसके रेशे करने हैं। और अब इसमें हम ऐड कर देते हैं अपनी क्रश की हुई गाजरें। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देते हैं बंद गोभी जिसे हमने क्रश कर लिया था, तो इसको भी साथ साथ मिक्स करें अब आप। और इसके बाद हमने इसे कवर करके रख देना है, इसमें एक बॉयल आने देना है। और जो हमारा चिकन था उसके हमने रेशे कर लिए हैं। तो ये रहा हमारा चिकन और ये सारा चिकन जो है वो अब जाएगा सूप के अंदर और इसी से ही उसका टेस्ट आएगा। ये ऐड हो रहा है हमारा चिकन सूप के अंदर और इसके साथ अब हम इसे पकाएंगे। अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं शिमला मिर्च जिसे हमने छोटा छोटा काटा हुआ था। तो अब इसे हसन मिक्स कर रहा है, उसको ये काम दिया हमने। तो इसके बाद जी जो मटर है ना उसको मैंने बॉईल करके रख लिया हुआ है, तो वो बस आराम से हम बाद में डालेंगे। अब इसमें डाल देते हैं हम काली मिर्चें और नमक। तो इसे डालने के बाद अब हम मिक्स कर लेंगे और मिक्स कर रहे हैं हसन और हमज़ा। अब बारी आती है इसे ज़रा स्पाइसी बनाने की, तो हम इसमें डाल रहे हैं soya sauce and then chilli sauce. अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा आप, कम ज़्यादा करके। तो हमने स्पाइसी बनाना था, इस वजह से हमने पूरी पूरी बॉटल इसमें ऐड की थी।
और इसे थोड़ा सा खट्टा करने के लिए बीच में विनेगर ऐड करेंगे। और अब हम लोग अंडे तोड़ लेते हैं जो हमने इसमें ऐड करने हैं। तो पूरी अंडे की ट्रे थी एक, तो वो हमने सारे अंडे इसमें ऐड कर दिए थे मिक्स करके। तो अब इसे कर लेते हैं मिक्स। तो मटर का मैंने आपको बताया था कि उसे मैंने बॉयल कर लिया, इस वजह से उसे हम एंड पे ऐड करेंगे। और जो अंडों का मिक्सचर अभी हमने रेडी किया है वो अब हम इसमें ऐड करते जाएंगे और साथ साथ इसे हिलाते जाएंगे ताकि वो एक जगह पर इकट्ठे ना हो जाएं और अच्छे से मिक्स हो जाएं। बहुत ही मज़े की खुशबू आ रही है इसके अंदर से। बस आपने इसको अब अच्छे से मिक्स करते जाना है और लास्ट पर हमने इसमें ऐड करना है कॉर्नफ्लोर, और कॉर्नफ्लोर होता है इसे थिक करने के लिए। तो मैंने आपको बताया था कॉर्नफ्लोर के मेरे फोर पैक्स यूज़ हुए थे और आपने कॉर्नफ्लोर के अंदर पानी ऐड करना है और उसे आराम से आहिस्ता आहिस्ता इसमें ऐड करते जाना है जितना आपको थिक चाहिए, और इसको साथ साथ हिलाते जाना है। तो बस हमारा सूप फिर रेडी हो जाएगा। And yes, this is the last look of our soup and believe me it's very tasty. तो अब ये सूप जाएगा बाहर जहाँ पे बच्चे इसे इंजॉय करेंगे। तो ये तो था थोड़ी ज़्यादा मिकदार में, इस वजह से मैं आपसे इसकी क्वांटिटीज़ शेयर नहीं कर पाई, तो मैं इसे ज़रूर आपके साथ शेयर करूँगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में या थोड़े दिनों बाद। तो ये है हमारी मेहनत का फल जो अब हम खाएंगे और रिव्यूज़ भी लेंगे अपने कज़न से। कैसा बना हसन?
जैसा बाहर से बनता है वैसे ही बना है, लेकिन ठीक है फिर। हम्म, यम्मी।
कैसा बना हमजा?
नहायत ही फीका।
हाँ जी चाचू, कैसा बना है?
बहुत ज़बरदस्त बना है, बहुत टेस्टी बना हुआ है ये ना।
Thank you. और ये थे इनके तंग करने वाले रिव्यूज़। इनको खुद भी पता है कि ये बहुत मज़े का सूप बना है क्योंकि इन्होंने हमारे साथ मिलकर बनाया था सूप। हमज़ा, हसन, एहसन, हाशिम, मैंने और हिना ने मिलकर बनाया ये सूप। और अब ये जा रहे हैं बाहर बच्चों को पिलाने। और 12 Rabi-Ul Awal पर बाहर जो सजावट हुई होती है वो तो देखने के काबिल होती है। और अल्लाह पाक सबको ये करने की तौफीक अता फ़रमाए, आमीन। आप सब दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।